Hello friends, welcome back again. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इग्नू यूनिवर्सिटी के अंदर असाइनमेंट के फर्स्ट पेज को लेकर कि कैसे आपको इग्नू का असाइनमेंट का फर्स्ट पेज, जो कि Front Page है हमारा, उसको डाउनलोड कहाँ से करना है, उसको फिल कैसे करना है, उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका यहाँ पे एक डाउट क्लियर करने वाला हूँ, जो कि Front Page को लेकर हर स्टूडेंट का होता है कि हमें जो हमारा इग्नू का असाइनमेंट का Front Page है उसका फॉर्मेट किस प्रकार का रखना है, वो कैसे पता चलेगा। तो देखिए दोस्तों, आपको मैं क्लियर करने वाला हूँ कि जो इग्नू यूनिवर्सिटी ने असाइनमेंट के Front Page के लिए कोई भी फॉर्मेट यहाँ पे अपलोड नहीं किया हुआ है इग्नू की वेबसाइट पे। तो आपको एक बात क्लियर कर देता हूँ कि आप असाइनमेंट का Front Page अपने हिसाब से कैसा भी ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आपको असाइनमेंट का जो Front Page है उसका फॉर्मेट आपको डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में रखना है। आप जैसे आपकी मर्जी है, आप उस स्टाइल में आपका Front Page का फॉर्मेट रख सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कौन सा फॉर्मेट चूज करना है। तो अब बात करते हैं आपको असाइनमेंट का Front Page कैसे डाउनलोड करना है। इसके लिए आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको सिंपल सर्च करना है IGNOU university assignment front page, और सर्च करने के बाद देखिए आपके सामने आपको जाना है इमेजेस के ऑप्शन में। यहाँ पे देखिए आपको सब बहुत सारे फॉर्मेट दिखाई देंगे आपको Front Page के। तो आपको जो भी Front Page का फॉर्मेट अच्छा लगे वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर उसकी इमेज को सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना एक पेज लेने वाला हूँ जो कि Front Page है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, क्योंकि मैं आपको Front Page कैसे आपको फिल करना है उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको बताऊँगा कि कैसे आपको हिंदी में भरना है और कैसे आप इंग्लिश में आपको अपना Front Page फिल करना है। तो इसके लिए मैं अपना यहाँ पे एक Front Page को यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ, उसकी इमेज को सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद देखिए इसको मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से हमारा ये Front Page ओपन होगा। साथ ही बात करें जो हम यहाँ पे अपना Front Page डाउनलोड करेंगे उसके अंदर कुछ ये ऑप्शन जरूर होने चाहिए। जैसे पहला आपका एनरोलमेंट नंबर होना चाहिए, स्टूडेंट का नेम का ऑप्शन होना चाहिए, एड्रेस का ऑप्शन होना चाहिए, प्रोग्राम नेम एंड कोड का ऑप्शन होना चाहिए, साथ में सब्जेक्ट नेम कोर्स नेम का ऑप्शन होना चाहिए, सब्जेक्ट कोड या कोर्स कोड का ऑप्शन होना चाहिए, रीजनल सेंटर का नेम या कोड का ऑप्शन होना चाहिए, स्टडी सेंटर नेम या फिर उसके कोड का ऑप्शन होना चाहिए, मोबाइल नंबर का ऑप्शन होना चाहिए, ईमेल आईडी का ऑप्शन होना चाहिए, डेट का ऑप्शन होना चाहिए और सिग्नेचर का ऑप्शन होना चाहिए। तो ये ऑप्शन आपके मैंडेटरी है, आपके ये ऑप्शन होने चाहिए। तो मेरे इस Front Page के अंदर सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। अब Front Page आपको फिल कैसे करना है, यहाँ पे देखिए हिंदी और इंग्लिश दोनों फॉर्मेट में हमारा Front Page मैंने डाउनलोड किया है। अब इसमें सबसे पहले ऑप्शन आता है हमारा स्टडी सेंटर कोड। आपको यहाँ फिल करना है स्टडी सेंटर कोड। अगर आपके Front Page के अंदर स्टडी सेंटर का नेम भी है तो आप स्टडी सेंटर का नेम भी दे सकते हैं, अदरवाइज आपको स्टडी सेंटर कोड आपको देना जरूरी है।
अब आपको स्टडी सेंटर कोड पता कहाँ से चलेगा? स्टडी सेंटर कोड और नेम को फाइंड करने के हमारे पास दो तरीके हैं। पहले तरीके में हमें Student Portal पर लॉगिन करना होगा। Student Portal पर लॉगिन करने के बाद देखिए आपको Front Page पर ही आपका कोर्स का नेम शो करेगा। आपको यहाँ पे क्लिक here के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पे स्टडी सेंटर का। इसमें आपका स्टडी सेंटर कोड होगा और उसका नेम होगा। तो पहले तरीके में आप Student Portal पर लॉगिन करने के बाद आप स्टडी सेंटर कोड और यहाँ पे स्टडी सेंटर का नेम फाइंड कर सकते हैं। सेकंड तरीके में हमें इग्नू के होम पेज पे आ जाना है। इग्नू के होम पेज पे जाने के बाद हमें जाना है स्टूडेंट सपोर्ट के अंदर। इसके बाद स्टूडेंट जोन के अंदर जाना है। इसमें हमें ऑप्शन मिलता है Registration Status. इस ऑप्शन में हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। अब हमें अपना यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर फिल करना है और फिर अपना यहाँ पे प्रोग्राम कोड यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि एम कॉम है, बी कॉम है, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद राइट कैप्चा फिल करता हूँ और फिर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमारी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो करेगी। हमारा एनरोलमेंट नंबर होगा, हमारा एडमिशन ईयर होगा, डेट ऑफ बर्थ होगी, करंट एड्रेस मेंशन होगा। तो आप देखिए यहाँ पे आपको रीजनल सेंटर का नेम शो होगा, साथ में यहाँ पे स्टडी सेंटर कोड नेम शो होगा। तो यहाँ पे दोनों को आपको कॉपी कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा सिर्फ स्टडी सेंटर कोड ही मेंशन है। इसका नेम फाइंड करने के लिए आपको न्यू टैब ओपन करनी है। इसमें आपको इग्नू की वेबसाइट पे चले जाना है। इसके अंदर आपको रीजनल नेटवर्क के अंदर रीजनल सेंटर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको रीजनल सेंटर वेबसाइट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद जो भी आपका रीजनल सेंटर है वो आपको यहाँ पे सर्च करना है, यानी रीजनल सेंटर की वेबसाइट के नेम आपको यहाँ पे शो करेंगे। तो आपको अपना रीजनल सेंटर का नेम सेलेक्ट कर लेना है, उस पर आपको सबने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आप नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जो कि आपको रीजनल सेंटर की मेन वेबसाइट रहेगी। रीजनल सेंटर की वेबसाइट पे जाने के बाद इसके बाद आपको जाना है स्टडी सेंटर के ऑप्शन में। इसके बाद देखिए जो भी आपका स्टडी सेंटर है उस रीजनल सेंटर के अंदर वो आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। तो आपको अपना जो भी आपका स्टडी सेंटर का नेम नंबर है यानी उसका कोड है उसको यहाँ पे आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद देखिए उसके सामने आपको स्टडी सेंटर का नेम मिल जाएगा, जिसको आपको अपने असाइनमेंट के Front Page पर आप फिल कर सकते हैं। साथ ही अगर आप असाइनमेंट का Front Page आप हिंदी में फिल कर रहे हैं तो आपको स्टडी सेंटर कोड का नेम आपको अध्ययन केंद्र कोड के नाम से मिलेगा। उसका नाम आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, आप उसका कोड यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसके बाद देखिए ऑप्शन मिलता है आपको प्रोग्राम, यानी कार्यक्रम कोड, जो अभी आप प्रोग्राम कोड कर रहे हैं वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है, जो कि आपका आइडेंटिटी कार्ड में मेंशन होगा, जो कि आपका प्रोग्राम कोड होता है। जैसे आप एम कॉम कर रहे हैं, बी कॉम कर रहे हैं, वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद ऑप्शन मिलता है आपको यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर का, तो आपको अपना यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर आपको फिल कर देना है। इसके बाद आपको अपना नेम फिल कर देना है, जो भी आपका नेम है आपका आइडेंटिटी कार्ड पे वो आपको फिल कर देना है। साथ ही रीजनल सेंटर का नेम और कोड कैसे फाइंड करना है वही मैंने आपको बताया, जो कि आपका आइडेंटिटी कार्ड में मेंशन होता है। इसके बाद देखिए आपको कोर्स का कोड या कोर्स का टाइटल का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको कैसे फाइंड करना है। इसके लिए देखिए जो भी आप असाइनमेंट बना रहे हैं, यानी जिस सब्जेक्ट का यानी जिस कोर्स कोड का आप यहाँ पे असाइनमेंट बना रहे हैं उसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद देखिए उसमें आपका कोर्स का कोड मेंशन होगा, यानी Front Page में यानी सबसे टॉप पे आपका कोर्स का कोड मेंशन होगा, कोर्स का टाइटल जो भी आपका कोर्स का नेम है यानी कोर्स जो भी सब्जेक्ट का नेम है वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। साथ ही अगर आप अपना असाइनमेंट का Front Page हिंदी में फिल कर रहे हैं तो ऑप्शन मिलता है आपको विषय क्रमांक और विषय शीर्षक। तो आपको जो आपका असाइनमेंट हिंदी में आपको बनाना है उसके असाइनमेंट के Front Page पे ही आपको मिल जाएगा। जो आपका विषय क्रमांक होगा आपका, यानी पाठ्यक्रम कोड है वो आपको मिलेगा, और पाठ्यक्रम का शीर्षक, यानी आपका पाठ्यक्रम हो सकता है, विषय हो सकता है, तो आपको जो भी ऑप्शन में आपको फिल करना है आप फिल कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको ऑप्शन मिलता है असाइनमेंट कोड का, ये भी आपके असाइनमेंट के पेज पे मिल जाएगा। जो क्वेश्चन पेपर है उस पर आपको असाइनमेंट कोड मिल जाएगा, उसको आपको असाइनमेंट कोड के ऑप्शन पे फिल कर सकते हैं। यानी जो आपका असाइनमेंट का कोड है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, उसको आपको फिल कर देना है, पूरा कंप्लीट आपको ये फिल करना है। इसके बाद देखिए हमारा यहाँ पे ऑप्शन आता है सेशन का, यानी जिस सेशन के लिए आप ये अपना असाइनमेंट बना रहे हैं उसको यहाँ पे मेंशन कर देना है। इसके बाद आपको अपना एड्रेस मेंशन करना है, यानी पता आपको यहाँ पे फिल कर लेना है, अपना करंट एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है। इसके बाद आपको अपनी वर्किंग ईमेल आईडी यहाँ पे फिल कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है हमें डेट ऑफ सबमिशन, यानी किस डेट को हम सबमिट कर रहे हैं वो डेट यहाँ पे मेंशन कर देनी है। साथ में देखिए नीचे ऑप्शन मिलता है आपको डेट का, यहाँ पे डेट का ऑप्शन मिल सकता है, तो यहाँ पे डेट का फिल कर लीजिए। साथ में ऑप्शन मिलता है आपको सिग्नेचर का, तो अपने सिग्नेचर आपको यहाँ पे कर देने हैं। सिग्नेचर करने के बाद हमारा Front Page कंप्लीट हो जाएगा। अब आपने जो हिंदी में फॉर्मेट में अगर सेलेक्ट किया आपने अपना Front Page या फिर इंग्लिश फॉर्मेट में, जो भी फॉर्मेट में आपने फिल किया है वो आपका बन के रेडी हो जाएगा। अब इसको आपको असाइनमेंट के साथ Front Page जो भी आपका सब्जेक्ट यानी कोर्स कोड का जो आपने असाइनमेंट बनाया है उसके साथ ऐड कर देना है। इसमें आपको सबसे पहले आपका Front Page लगाना है, उसके पास अपना ID Card लगाना है, फिर आपको जो हैंड राइटिंग में अपना असाइनमेंट लिखा है उसको आपको ऐड कर देना है। तो इस तरीके से आप अपना असाइनमेंट का Front Page फिल कर सकते हैं हिंदी में और इंग्लिश में, दोनों तरीके से मैंने आपको बता दिया है कि कैसे आपको अपना असाइनमेंट का Front Page फिल करना है।